नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं ADHYAYAN_KENDRA और इस वीडियो के माध्यम से हम शुरू किए हैं Biology. बुक है महेश कुमार वर्णवाल का NCERT सार संग्रह, काफ़ी इंपॉर्टेंट बुक है। इसमें हम Biology को पूरा करेंगे और प्रत्येक जो वीडियो होगा उसमें एक से दो एक्सरसाइज कंप्लीट होगा, क्योंकि छोटा-छोटा एक्सरसाइज दिया गया है। तो वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा, कम ही दिया गया है, शॉर्ट नोट के टाइप में है, तो ये आपको डेफिनेटली एग्जाम में हेल्प करेगा। अभी जो हमारा एक्सरसाइज है पहला, वो है जीव विज्ञान की उपशाखाएं यानी ब्रांचेज ऑफ Biology. अगर आप लोगों का रिस्पॉन्स ठीक ठाक रहा तो इस बुक को हम तेजी से कंप्लीट कर देंगे। पहला दिया गया है विटीकल्चर के द्वारा क्या उत्पादित होता है, यानी विटीकल्चर जब भी आए अंगूर होगा, अंगूर, विटीकल्चर अंगूर। जेरेंटोलॉजी के अंतर्गत वृद्धावस्था एवं आयु वृद्धि के प्रभाव के विषय का अध्ययन किया जाता है। रिपीट करते हैं, जेरेंटोलॉजी में वृद्धावस्था, जेरेंटोलॉजी वृद्धावस्था और विटीकल्चर किससे संबंधित था? अंगूर से था। वर्मी कल्चर, वर्मी कल्चर होता है वॉर्म से, केचुआ से, अर्थ वॉर्म, वर्मी कल्चर। पेडोलॉजी, पेडोलॉजी होता है मिट्टी से, पेडोलॉजी, पेडोलॉजी मिट्टी। फूलों का अध्ययन कहलाता है एंथोलॉजी, एंथोलॉजी। एंथोलॉजी को एंटोमोलॉजी से कम, मतलब कंफ्यूज नहीं कर लेना, ये ई से स्टार्ट होता है एंटोमोलॉजी, थोड़ा इंग्लिश हिंदी कर लीजिएगा। एंटोमोलॉजी इंसेक्ट से होता है यानी कीट से। फिर से रिपीट करते हैं एक बार, एंथोलॉजी अगर होगा तो वो होगा फल से, सॉरी फूल से, और एंटोमोलॉजी होगा तब वो क्या होगा, कीट से, इंसेक्ट से। जनसंख्या एवं मानव जाति का आंकड़ा का अध्ययन होगा, उसको कहा जाता है जन्नाकिकी यानी डेमोग्राफी। डेमो, डेमो मतलब भीड़ होता है, डेमो क्लास चलता है ना, डेमो क्लास, वो भीड़ होता है उसमें, तो इसीलिए डेमोग्राफी, ठीक है ना, जनसंख्या मानव जाति के आंकड़े से संबंधित है। जीवाश्म विज्ञान पैलियो बोटनी के अंतर्गत पादप जीवाश्म यानी फोसियल प्लांट का अध्ययन किया जाता है। फिर से रिपीट करते हैं, जीवाश्म विज्ञान के अंतर्गत हम पादप जीवाश्म का अध्ययन करते हैं। जीवाश्म वनस्पति की, यहाँ वनस्पति लग गया ना, जीवाश्म वनस्पति के अंतर्गत हम पादप तो पढ़ेंगे ही, जीवाश्म के बारे में पढ़ेंगे। तो इस सब क्वेश्चन को इंग्लिश हिंदी करके देख लीजिएगा, क्योंकि इंग्लिश में इसका क्या है, पलाइयो, ठीक ना। विभिन्न संस्कृति के वैज्ञानिक विवरण की तुलनात्मक अध्ययन को कहा जाता है एथनोलॉजी। एथनोलॉजी, ये संस्कृति और वैज्ञानिक विवरण की जो तुलना होगी वो होता है एथनोलॉजी के अंतर्गत। एथिक्स पढ़ते हैं ना संस्कृति के बारे में। सब्जी का अध्ययन होता है ओलेरीकल्चर। ओलेरीकल्चर, ओलेरी आलू नाम से ना, आलू जैसा, तो सब्जी का अध्ययन होता है ओलेरीकल्चर। अस्थियों का अध्ययन जो होगा ऑस्टियोलॉजी होगा। ऑस्टियोलॉजी अस्थि यानी बोन का हड्डी का अध्ययन।
सांप के विषय में अगर जानकारी लेगा तो उसको सर्पोटोलॉजी कहा जाता है, सर्पेटोलॉजी, सर्पेटोलॉजी। हाइड्रोपोनिक्स, हाइड्रोपोनिक्स होगा मृदा विहीन पादप संवर्धन, यानी बिना मिट्टी का अगर आप पेड़ लगाओगे तो उसके लिए चाहिए आपको पानी, और हाइड्रो मतलब क्या होता है? पानी, मतलब अगर पानी में अगर आप पेड़ लगा रहे हो तो उसको कहा जाता है हाइड्रोपोनिक्स। तो उसी को लिखा जाता है बिना मिट्टी का अगर पादप संवर्धन करेंगे तो वो होता है हाइड्रोपोनिक्स के अंतर्गत। जंतु विज्ञान के अंतर्गत किन जंतुओं का अध्ययन किया जाता है? तो इसमें जीवित और मृत दोनों प्रकार के जंतुओं का अध्ययन करते हैं। अब आगे जीव विज्ञान के शाखाएं और उसका जनक दिया गया है, जिसमें जंतु विज्ञान, इसके अरस्तु, इसको तेजी से याद कर लीजिएगा, बहुत आसान होता है और इम्पोर्टेंट तो है ही। जंतु विज्ञान का अरस्तु, जबकि पूरा अगर आपसे जीव विज्ञान का पूछ दे तब भी क्या होता है, अरस्तु ही होता है। वनस्पति विज्ञान अगर हो तो थियोफ्रेस्टस, वनस्पति विज्ञान यानी बोटनी का थियोफ्रेस्टस। माइक्रोबायोलॉजी सूक्ष्म जीव का विज्ञान तो Louis Pasteur, Louis Pasteur. Bacteriology जीवाणु विज्ञान का रॉबर्ट कोच, बहुत बार पूछा गया ऐसा प्रश्न है। जीवाणु विज्ञान यानी बैक्टीरियोलॉजी का रॉबर्ट कोच, और इसका क्या था, माइक्रोबायोलॉजी का लुई पास्चर। प्रतिरक्षा विज्ञान यानी इम्यूनोलॉजी, इसके हैं Edward Jenner, Edward Jenner immunology के। वर्गिकी अथवा वर्गीकरण का टेक्सोनोमी, उसके लीनियस, कैरोलस लीनियस। रुधिर यानी परिसंचरण तंत्र circulatory system William Harvey, William Harvey. कोशिका विज्ञान यानी cytology Robert Hooke, Robert Hooke. उत्परिवर्तन यानी म्यूटेशन, इसके हैं ह्यूगो डिब्रिज, डिब्रिज याद रखो, उत्परिवर्तन के कौन है, डिब्रिज। कवक विज्ञान यानी mycology Anton de Bary, Anton de Bary. कवक का अध्ययन होता है माइकोलॉजी, ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट है। कवक का अध्ययन माइकोलॉजी, इसके लिए है जनक एंटन डी बेरी। पादप शरीर क्रिया विज्ञान, इसके है स्टीफन हेल्स, स्टीफन हेल्स। आधुनिक वनस्पति विज्ञान यानी मॉडर्न बोटनी के हैं लीनियस, लीनियस, जिन्हें वर्गिकी का पिता कहा जाता है, उन्हें ही मॉडर्न बोटनी का भी जनक कहा जाता है, ठीक ना। ये है कोरेलस लीनियस। रुधिर वर्ग जो ब्लड ग्रुप होता है उसका तो लैंडस्टीनर है, कार्ल लैंडस्टीनर। अंतःस्रावी विज्ञान यानी इंडोक्रिनोलॉजी, इसके हैं थॉमस एल्वा एडिसन। अंतःस्रावी विज्ञान के कौन है, एल्वा एडिसन। अनुवांशिकी जेनेटिक्स ग्रेगर मेंडल, सबको याद है ये तो। जेनेटिक्स के कौन है, ग्रेगर मेंडल। आधुनिक अनुवांशिकी इसके जो हो जाएंगे टी एच मॉर्गन, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। अगर सिर्फ अनुवांशिकी का जनक पूछे तो हो जाएगा ग्रेगर जॉन मेंडल, और अनु आधुनिक अनुवांशिकी का हो हो जाएगा टी एच मॉर्गन।
भारतीय बन, सॉरी, भारतीय पूरा वनस्पति विज्ञान, इसके हो जाएंगे बीरबल साहनी, बीरबल साहनी, ये पूरा वनस्पति विज्ञान है। अनुवांशिक अभियांत्रिकी पॉल बर्ग, पॉल बर्ग। शैवाल विज्ञान यानी फाइकोलॉजी, फाइकोलॉजी होता है शैवाल विज्ञान का अध्ययन, इसके हैं William Henry Harvey, William Henry Harvey. भारतीय शैवाल विज्ञान M O P Iyengar, M O P Iyengar Indian psychology के, सॉरी ये फाइकोलॉजी है। भारतीय पारिस्थितिकी यानी इंडियन इकोलॉजी रामदेव मिश्रा, रामदेव मिश्रा। औषधि विज्ञान काफ़ी इंपॉर्टेंट है, औषधि विज्ञान के कौन है? हिपोक्रेटस, जो मेडिकल का छात्र होता है उसे हिपोक्रेटस का ही शपथ दिलाया जाता है। सूक्ष्मदर्शिकी यानी मैक्रोस्कोपी, इसके हैं लिवेनहुक, लिवेनहुक जिन्होंने सेल का खोज किया था, लिवेनहुक। जीन चिकित्सा, जीन थेरेपी के हैं एडरसन, एडरसन। अब नीचे में हर पेज में एक फैक्ट दिया गया है, जंतु विज्ञान और जीव विज्ञान का अगर पूछे ये एक ही शाखा होता है और अरस्तु को जंतु विज्ञान का जनक कहा जाता है, इसीलिए इसको जंतु विज्ञान और जीव विज्ञान दोनों का जनक कौन हो जाएगा? अरस्तु हो जाएगा। इसका जिक्र मैंने स्टार्टिंग में ही कर दिया था। आगे कुछ प्रमुख शाखाएं हैं विज्ञान की, उसको देख लेते हैं। हालांकि ऊपर में भी कुछ शाखाएं पढ़े थे। घासों का अध्ययन और पालन होगा वो होता है घास विज्ञान यानी एग्रोएस्ट्रोलॉजी। एग्रो, देखो इंग्लिश टर्म इसमें पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, घास विज्ञान पूछेगा तो कोई भी टिक कर देगा, आपको याद करना है एग्रोएस्ट्रोलॉजी, ये होता है घास का अध्ययन और पालन। एल्गोलॉजी होता है शैवालों का अध्ययन, शैवालों का अध्ययन। साथ ही फाइकोलॉजी भी क्या था, शैवालों का ही अध्ययन था। और यहाँ पे एल्गोलॉजी भी क्या होता है, एल्गी, एल्गी शैवाल का इंग्लिश ही होता है एल्गी, तो आप टिक कर सकते हो। एनाटॉमी, एनाटॉमी होता है आंतरिक संरचना का अध्ययन, एनाटॉमी आंतरिक संरचना का अध्ययन। एंथोलॉजी पुष्पों का अध्ययन, ये भी ऊपर पढ़े हुए थे, एंथोलॉजी पुष्पों का अध्ययन। जब हमने कहा था कि एटेमोलॉजी से एंथोलॉजी को कंफ्यूज नहीं कर देना, वो क्या होता है इंसेक्ट वाला, और एंथोलॉजी क्या होता है पुष्पों का अध्ययन। आगे आपका जीवाणु विज्ञान बैक्टीरियोलॉजी, इसमें जीवाणु का अध्ययन करेंगे। Biology ये होता है ब्रायोफाइट का अध्ययन, ब्रायोफाइट। केसिडोलॉजी ये होता है पादप में रोगजन्य गांठ, पादप कैंसर का अध्ययन, केसिडोलॉजी। डेंड्रोक्रोनोलॉजी, डेंड्रो, डेंड्रोक्रोनोलॉजी ये होता है वृक्ष की आयु का अध्ययन। वृक्ष की आयु हम कैसे पता करते हैं? एनुअल रिंग से, वार्षिक वलय से, वो होता है डेंड्रोक्रोनोलॉजी। डेंड्रोलॉजी में वृक्ष और झाड़ियों का अध्ययन होता है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। डेंड्रोलॉजी में हम वृक्ष एवं झाड़ियों का अध्ययन करते हैं। इकोलॉजी, इकोलॉजी में पौधे का वातावरण से संबंधित अध्ययन करते हैं इकोलॉजी के अंतर्गत।
इकोनॉमिक बॉटनी, इकोनॉमिक बॉटनी आर्थिक महत्व के पौधे का अध्ययन करते हैं इकोनॉमिक बॉटनी के अंतर्गत। एथनोबॉटनी, एथनोबॉटनी इसमें पादप का उपयोग आदिवासी कैसे करता है ये हम पढ़ते हैं एथनोबॉटनी के अंतर्गत। फॉरेस्ट्री, वनों का अध्ययन, फॉरेस्ट्री में हम वनों का अध्ययन करेंगे। एक्सोबायोलॉजी, एक्सोबायोलॉजी यह है अन्य ग्रह, यानी जो हमारा वायुमंडल है उससे ऊपर का जो भी हम अध्ययन करेंगे, अन्य ग्रह पर संभावित जीवों का अध्ययन अगर होगा तो उसको हम लाते हैं एक्सोबायोलॉजी के अंतर्गत। जेनेटिकल इंजीनियरिंग, ये होता है कृत्रिम जीन्स यानी आर्टिफिशियल जीन्स के निर्माण और स्थानांतरण के अध्ययन से संबंधित है जेनेटिकल इंजीनियरिंग। लाइकोनोलॉजी, लाइकेनोलॉजी ये लाइकेन्स का अध्ययन करवाता है। वही माइक्रोबायोलॉजी पढ़े थे, सूक्ष्म जीव का अध्ययन, माइक्रोबायोलॉजी। ये सब एक बार में नहीं याद होगा, एक दो बार अगर आप देखोगे ना तो याद हो जाएगा। माइकोलॉजी, माइकोलॉजी कवक का वैज्ञानिक अध्ययन है माइकोलॉजी। माइकोप्लाज्मोलॉजी, माइकोप्लाज्मोलॉजी ये माइकोप्लाज्मा का वैज्ञानिक अध्ययन है, माइकोप्लाज्मा का वैज्ञानिक अध्ययन। निमेटोलॉजी ये निमोडोटस का पादपों के साथ संबंध का अध्ययन है। पेलियोबोटनी, पेलियोबोटनी होता है पादप जीवाश्मों का अध्ययन। पेलियोबोटनी क्या होता है? पादप जीवाश्मों का अध्ययन। पेलिनोलॉजी ये परागकण जो पोलिनेशन होता है उसका अध्ययन होता है पेलिनोलॉजी के अंतर्गत। पैथोलॉजी पादप रोगों के उपचार व अध्ययन है, पादप रोग का उपचार और अध्ययन के लिए पैथोलॉजी, पैथो। पैरासिटोलॉजी, पैरासिटोलॉजी पोषक तथा परजीवियों के संबंधों का अध्ययन, पैरासिटोलॉजी। फार्मेकोलॉजी, फार्मेको औषधीय पादपों का अध्ययन, औषधीय पादपों का अध्ययन जिसे हम दवाई तैयार करते हैं फार्मेकोलॉजी के अंतर्गत उसका अध्ययन करते हैं। फिजियोलॉजी विभिन्न पादपों के जैविक क्रियाओं का अध्ययन, फिजियोलॉजी। टेरिडोलॉजी, टेरिडोलॉजी इसका हो जाएगा टेरिडोफाइट्स का अध्ययन। फाइटोजियोग्राफी, फाइटोजियोग्राफी पौधे का वितरण, मतलब कौन सी जगह पे कैसा पौधा उगेगा वो हम करते हैं फाइटोजियोग्राफी के अंतर्गत। स्पेस Biology यह अंतरिक्ष और वायुमंडल में स्थित पादपों का अध्ययन, स्पेस Biology. स्पर्मोलॉजी बीजों का अध्ययन, बीजों का अध्ययन। आगे है हीलियोथेरेपी। हीलियोथेरेपी सूर्य के प्रभाव से चिकित्सा करने की प्रक्रिया को कहते हैं हम हीलियोथेरेपी। हाइड्रोपोनिक्स ऊपर पढ़े हुए थे कि जल संवर्धन का अध्ययन, बिना मिट्टी का अगर हम पेड़ पौधे उगाएंगे उसके बारे में अगर स्टडी करेंगे वो होता है हाइड्रोपोनिक्स। अब आगे यहाँ पे जंतु विज्ञान की प्रमुख शाखाएं हैं। अभी ऊपर पढ़े थे हम जो पादप विज्ञान का था, अब है जंतु विज्ञान की कुछ शाखाएं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है।
पहला दिया गया एनाटॉमी। एनाटॉमी इसमें विच्छेदन के द्वारा शरीर एवं विधिक अंगों की रचना का प्रदर्शन करना है। एंथ्रोपोलॉजी, एंथ्रोपोलॉजी मानव जाति के सांस्कृतिक विकास का अध्ययन, एंथ्रोपोलॉजी। इकोलॉजी जैविक एवं अजैविक वातावरण से जीवों के विविध संबंधों का अध्ययन, इकोलॉजी। एंड्रोक्रोनोलॉजी, एंडोक्राइनोलॉजी यह अंतःस्रावी तंत्रों का अध्ययन, अंतःस्रावी तंत्रों का अध्ययन। एम्ब्रियोलॉजी भ्रूणीय संवर्धन का अध्ययन, भ्रूणीय संवर्धन का अध्ययन। एंजाइमोलॉजी उत्प्रेरकों का अध्ययन, एंजाइमोलॉजी उत्प्रेरक का अध्ययन। एंटोमोलॉजी कीट पतंग का अध्ययन, एंटोमोलॉजी कीट पतंग का अध्ययन। आगे है जेनेटिक्स, जीवों के अनुवांशिक लक्षण और इसकी वंशानुगति का पता लगाना, यह है जेनेटिक्स। हिमेटोलॉजी यह रुधिर और रुधिर के संबंधी रोग का अध्ययन करने के लिए हिमेटोलॉजी। हार्पेटोलॉजी उभयचर एवं सरीसृप का अध्ययन होता है हार्पेटोलॉजी के अंतर्गत। मेमोलोलॉजी स्तनधारियों का अध्ययन, मेमेल मतलब होता है स्तनधारी, तो मेमेलोलॉजी स्तनधारी का अध्ययन। माइक्रोबायोलॉजी या अति सूक्ष्म जीवों का अध्ययन माइक्रोबायोलॉजी। न्यूरोलॉजी तंत्रिका तंत्र का अध्ययन न्यूरोलॉजी। ओडोंटोलॉजी, ओडोंटोलॉजी होता है दंत विज्ञान संबंधी अध्ययन, ओडोंटोलॉजी। ऑर्निथोलॉजी ये पक्षियों का अध्ययन होगा, ऑर्निथोलॉजी। पैथोलॉजी ये रोग की प्रकृति, लक्षणों के कारण का अध्ययन, पैथोलॉजी। जो आपका लैब जो ब्लड टेस्ट होता है वो सब, तो वो होता है पैथोलॉजी करता है। रेडियोलॉजी जीवों पर विकिरण प्रभाव का अध्ययन, रेडियोलॉजी। टेक्सोनोमी, टेक्सोनोमी ये जीव जातियों के नामकरण एवं वर्गीकरण का अध्ययन है, टेक्सोनोमी। और सबसे लास्ट वाला फैक्ट है इसमें, आयु वृद्धि के साथ जीवों में होने वाले परिवर्तनों के अध्ययन को जरा विज्ञान कहते हैं, यानी जेरेंटोलॉजी कहते हैं, जरा विज्ञान। इसमें क्या करते हैं, आयु वृद्धि के साथ साथ जीव में होने वाला परिवर्तन वो होता है जरा विज्ञान यानी जेरेंटोलॉजी के अंतर्गत। आगे जो एक्सरसाइज है वो है जीवन की उत्पत्ति से संबंधित प्रमुख सिद्धांत और जैव विकास। देखो ये इसका पहला वीडियो था तो इसको हम यहीं एंड करते हैं। अगर चाहते हो कि थोड़ा लंबा लंबा वीडियो बनाए तो जो लास्ट तक देखे हो वही प्लीज़ कमेंट करना, ठीक ना, क्योंकि आप लोग दो तीन मिनट देखते हो और कहते हो कि सर दो घंटे का वीडियो बनाइए, तो थोड़ा देखो तब बताइए, <coughs> ठीक ना। तो यहाँ इस वीडियो को एंड करते हैं। सेशन अगर अच्छा लगा हो तो लाइक कर सकते हैं, नहीं पसंद आया हो डिसलाइक भी कर सकते हैं, पर कारण जरूर बताइए ताकि वीडियो को इंप्रूव कर सके, और शेयर वेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।